नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy की इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में। दोस्तों उत्तर प्रदेश में जो सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा निकली थी, पद संख्या थी उनहत्तर हज़ार। दोस्तों इसमें भाग लेने वाले विद्यार्थियों की संख्या हो गई है तीन लाख से भी अधिक, यानी कि जो एग्ज़ाम यहाँ पर होने वाले हैं उस परीक्षा में लगभग तीन लाख से भी अधिक विद्यार्थी एग्ज़ाम देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण सूचना है जो आपको जानना बेहतर जरूरी है। तो दोस्तों देर ना करते हुए अपन चलते हैं उस न्यूज़ पर, यहाँ पर ले चलते हैं आपको। दोस्तों यह जो पेपर की कटिंग आप देख रहे हैं यह अमर उजाला पेपर की न्यूज़ है जो लखनऊ में प्रकाशित की गई थी। इसमें मेन हेडिंग इसमें दी गई है दोस्तों, शिक्षक भर्ती परीक्षा में कड़ा होगा मुकाबला। यानी कि दोस्तों उनहत्तर हज़ार यहाँ पर सहायक अध्यापकों की भर्ती निकली थी, जिसमें लगभग साढ़े तीन लाख से भी अधिक यहाँ पर विद्यार्थियों ने पंजीयन कराया था। तो दोस्तों इसमें अपन डिटेल से इसको पढ़ लेते हैं, इसमें क्या क्या दिया है। दोस्तों जैसे कि इसमें लिखा है, प्रदेश के परिसरीय प्राथमिक विद्यालय में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के लिए छह जनवरी को होने वाली लिखित परीक्षा में कड़ा मुकाबला होने वाला है। यानी कि जो परीक्षा होने वाली है वह छह जनवरी को कराई जाएगी, ठीक है। और दोस्तों सोलह दिसंबर की शाम तक तीन लाख साठ हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने परीक्षा के लिए पंजीकरण कराया, जबकि तीन लाख से अधिक अभ्यर्थियों का यहाँ परीक्षा शुल्क हो पा जमा ही हो पाया। केवल तीन लाख से अधिक, यानी कि टोटल तीन लाख साठ हजार अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा और इसमें से तीन लाख से थोड़े ही अधिक यहाँ पर अभ्यर्थियों ने फीस या भी शुल्क जमा की है। तो दोस्तों परीक्षा नियंत्रक प्राधिकारी कार्यालय की वेबसाइट पर छह दिसंबर से पंजीयन के आ, कराए जाने का सिलसिला शुरू हुआ था, ठीक है। और परीक्षा जो यहाँ पर थी, सचिव परीक्षा के जो सचिव अनिल भूषण हैं और चतुर्वेदी ने बताया कि बीस दिसंबर की शाम छः बजे तक यहाँ पर जो ऑनलाइन परीक्षा थी वह जमा किए गए थे, ठीक है। ऐसे में दोस्तों जो परीक्षाएं यहाँ पर यहाँ जो कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म आए हुए हैं दोस्तों, इसके हिसाब से एक पद के लिए यहाँ पर पाँच से छः अभ्यर्थियों के बीच मुकाबला होने वाला है, यानी बहुत ही कम या ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। पाँच से छः अभ्यर्थियों के बीच यहाँ पर मुकाबला होने वाला है। मतलब यह है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती के लिए सत्ताईस मई दो हज़ार अठारह को लिखित परीक्षा में एक लाख पच्चीस हज़ार सात सौ छियासी पंजीकृत अभ्यर्थियों में से एक लाख सात हज़ार आठ सौ तिहत्तर अभ्यर्थियों ने शाम होने से मुका से मुकाबला आसान था। जहाँ हालांकि कट ऑफ अधिक होने के कारण तेरह अगस्त को घोषित परिमाण में केवल इकतालीस पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थी ही चयन हुए और छब्बीस हज़ार नौ सौ चवालीस पद यहाँ पर खाली रह गए थे। इस बार सहायक अध्यापक भर्ती के लिए कट ऑफ निर्धारित नहीं किया गया है, यानी कि अब जो परीक्षा हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर कट ऑफ जारी किया जाएगा, जिससे सभी रिक्त पद यहाँ पर भरे जा सके, यानी कि कोई भी पद यहाँ पर खाली ना रह जाए। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में बस यही न्यूज़ आप तक पहुंचाना चाहता था। तो दोस्तों यदि आप में इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि जो भी नया वीडियो या अपडेट आएगा तो आप तक उसको आसानी से पहुंचा सकूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।